दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Railway टेक्नीशियन का फॉर्म जो है मोबाइल फ़ोन से कैसे फिल करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप मोबाइल से जो है इजीली Railway टेक्नीशियन का जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। देखिए, इस भर्ती के लिए फॉर्म भरने के लिए आपको ना सबसे पहले क्या करना होगा, आना होगा इस वेबसाइट पे। इसका मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, आप क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको ना सारी जानकारी दिया हुआ है इस भर्ती के बारे में। इसके अलावा आप यहीं पे आप देखेंगे तो अप्लाई ऑप्शन भी आपको मिलेगा, आप यहाँ से जो है अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लेकिन यहाँ पे आपको क्या करना है ना, मोबाइल से फॉर्म भरने का एक थोड़ा सा ट्रिक है, ट्रिक को समझिएगा तभी आप फॉर्म अप्लाई कर पाएगा, वरना जो है आपको जो है जो टिक होता है ना डिक्लेरेशन वाला जो टिक करते हैं इस तरह से चेक बॉक्स, तो वो शो नहीं करेगा। इसको शो कराने के लिए थोड़ा सा एक ट्रिक है, वो समझिएगा तभी आप कर पाइएगा। और एक विशेष ध्यान देना आपको, आप लोग मोबाइल हमेशा ऐसे यूज करते हैं, जनरली सबको ऐसे यूज करता है, इसको कन्वर्ट करके आपको पहले ऐसे रोटेट कर लेना है। तो मैंने ऑलरेडी जो है इसको रोटेट करके ऐसे कर लिया हुआ है। अब बात आती है कि आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद से आपको यहाँ देखेंगे अप्लाई का बटन मिलेगा और यहाँ पे आपको जो है ना एक ऑप्शन मिलता है, देखिए इस तरह से देख रहे हैं ना, आपको क्रिएट एन अकाउंट का ऑप्शन है, ऑलरेडी हैव एन अकाउंट का ऑप्शन मिलता है। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट्स क्या है ना कि एएलपी की जो वैकेंसी निकाली गई थी इससे पहले उसमें फॉर्म भरे थे, तो जब वो क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करने जा रहे हैं तो उनका email ID mobile number already exist बता रहा है, तो उनको दोबारा अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। वो क्या करेंगे, सीधे अपना जो है इस पर क्लिक करेंगे और उनका जो पुराना वाला रजिस्ट्रेशन डिटेल्स है जैसे mobile number, email ID, password लिख के सीधे जो है लॉग इन कर सकते हैं। ये ऑप्शन उनके लिए है जो पहले से ऑलरेडी एएलपी का फॉर्म भरे थे, एएलपी जो वैकेंसी निकाली गई थी इससे कुछ दिन पहले, तो उनके लिए ऑप्शन है, सीधे वो लॉगिन कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि पुराने वाले ही जो है आईडी से वो लॉगिन करके अपना जो फॉर्म को भर सकते हैं। लेकिन जो कैंडिडेट्स पहली बार फॉर्म भर रहा है Railway का, इसके पुराने वाले एएलपी का फॉर्म नहीं भरा था, तो वो क्या करेगा, यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेगा। अब देखिए यहाँ पे जो है समस्याएं हो रही है फॉर्म भरने में, क्योंकि यहाँ पे डिक्लेरेशन यहाँ आता है ना चेक बॉक्स, वो आपको जो है दिक्कत हो रही है। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको एक ब्राउजर इंस्टॉल करना होगा। ये देखिए ये जो है डेस्कटॉप वेब ब्राउजर है, इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। अब ये कहाँ से इंस्टॉल होगा, तो देखिए मैंने आपको ना अपने टेलीग्राम पे इस चीज को शेयर कर दिया हुआ है। देखिए टेलीग्राम पे आप आएंगे, यहाँ आप देखेंगे हमने जो है ना RRB Technician का फॉर्म मोबाइल से फॉर्म भरने के लिए वेब ब्राउजर डाउनलोड करें, तो हमने ये शेयर कर दिया हुआ है। इस टेलीग्राम पे जुड़ेंगे आप और आपको जो है ये एप्लीकेशन मिल जाएगा, आप सर्च भी कर सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आप जो इसे डाउनलोड करेंगे अपने मोबाइल में, तो इससे क्या होगा ना कि आपका सारा जो फॉर्म होगा वो क्या होगा कि डेस्कटॉप वर्जन में शो होगा। तो मैंने ऑलरेडी देखिए यहाँ पे इंस्टॉल किया हुआ है इसको और मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ओपन किया हुआ है। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलिए समझते हैं कैसे आपको फॉर्म को भरना है। तो यहाँ अप्लाई बटन मिलेगा, क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो सारा चीज अच्छे से शो होगा, बड़ा बड़ा दिखेगा और आपको ना डेस्कटॉप व्यू यहाँ पे शो होगा, देख रहे हैं ना। तो यहाँ पे आपको जो फॉर्म को भरना है, क्रिएट एन अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्या करना है, आपको क्लिक करके यहाँ पे आपको एक अकाउंट बनाना है। ऑलरेडी मैंने बताया जो जिनके पास ऑलरेडी अकाउंट है वो सीधे क्या करेंगे, लॉग इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके लॉग इन करेंगे।
वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले फ्रेंड्स बताना चाहूंगा, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये पूछते रहते हैं कि सर हम कौन से एग्जाम की तैयारी करें। आप खुद सोचिए, आप ये सोच रहे होंगे कि मैं SSC की तैयारी कर रहे हैं या फिर बैंक की तैयारी करें, Railway की तैयारी करें, या जो भी स्टेट्स के एग्जाम्स होते हैं जैसे कि बिहार सीएचएसएल का चल रहा है, इसके अलावा और भी सीजीएल आने वाला है, ये तमाम एग्जाम्स जो है चलते रहती है और हमेशा वैकेंसी आते रहती है किसी न किसी राज्य में। और सेंट्रल लेवल पे SSC है, बैंक है, Railway है, तो हम किस एग्जाम्स की जो है तैयारी करें, ये सबसे ज्यादा क्वेश्चंस होता है आप सभी के मन में। और ये समझ में नहीं आ रहा है कि इतने सारे एग्जाम्स की तैयारी एक साथ कैसे होगी। आप में से बहुत सारे लोग ये पूछते भी रहते हैं। और ऊपर से जो है हर एक एग्जाम के लिए अलग-अलग बैच के लिए खर्चा हमें जो है बाई करना होता है, अलग-अलग बैच। तो इन सभी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन लेकर आ चुका है पीडब्ल्यू। जी हाँ दोस्तों, आपको जो है सही दिशा, सही जो है गाइडलाइंस देने के लिए पीडब्ल्यू के द्वारा जो है Disha Foundation Batch 2025 ये जो है लॉन्च कर दिया गया है। अगर आप अपनी जो है कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं 2025 एग्जामिनेशन के लिए तो ये बैच आपका रहने वाला है, क्योंकि ये एक फाउंडेशन बैच है। 2025 को जो है देखते हुए इसको जो है तैयार किया गया है। इसमें आपके bank, SSC, railway, insurance, state exams, इन सब की तैयारी जो है आप कर सकते हैं। पूरा कंप्लीट बैच ये होने वाला है विथ टेस्ट सीरीज। इस बैच की शुरुआत जो है फ्रेंड्स 15 मार्च से स्टार्ट हो रही है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पास बहुत ही शानदार ऑफर है। अगर ऐसे देखा जाए तो इस बैच की जो प्राइस है वो है पंद्रह हजार रुपए, लेकिन मात्र आपको जो है तीन हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में जो है ऑफर प्राइस में ही आपको बैच मिलने वाला है। और पीडब्ल्यू आप सबको पता ही है। इसके अलावा आपको जो है दो सौ रुपए का एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हैं F O R two double zero, तो आपको दो सौ रुपए का एडिशनल डिस्काउंट आपको मिलेगा। यानी ये बैच जो आपको जो है लगभग अड़तीस सौ रुपए का आपको ये जो है पड़ने वाला है। और याद रखें ये ऑफर सिर्फ पहले हंड्रेड स्टूडेंट के लिए है, तो इंतजार क्यों करना फ्रेंड्स, अभी जो है आप ज्वाइन करें इस बैच को। मैंने आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, पीडब्ल्यू ऐप को डाउनलोड करें और इस बैच को ज्वाइन करें।
अब आइए जानते हैं कैसे आपको इसके आगे कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पे आपको नेशनलिटी चूज कर लेना है, यहाँ पे आपको अपना पूरा नाम लिख लेना है, जो भी आपका नाम है। दसवीं क्लास के मार्क्स के अकॉर्डिंग लिखना है। आपने नाम चेंज किया तो यस करेंगे, वरना यहाँ पे नो करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ का चॉइस करने, देखिए कैलेंडर ओपन हो जाएगा इस प्रकार से। आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है पहले ईयर को कंफर्म करना होता है, तो आप ईयर पे टैप करेंगे, आपका ईयर आ जाएगा सिलेक्ट करने का। फिर यहाँ से आप जो है यहाँ से अपना मंथ को चेंज कर सकते हैं, फिर जो है डेट को चेंज करेंगे, तो ऐसे आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। जेंडर यहाँ पे बता देना है, या फादर्स नेम या मदर्स नेम, ये चीजों को अच्छे से लिख लेना है। यहाँ पे आपको आधार नंबर लिख के वेरीफाई यूजिंग आधार करेंगे ना तो आपके आधार से डाटा फैच होगा और आपकी सारी जानकारी वेरीफाई हो जाएगा। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आपके पास यहाँ देखिए एक ऑप्शन मिलता है I don't have Aadhaar card, आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपका इस प्रकार से आएगा डोंट हैव आधार कार्ड, इस पे क्लिक करेंगे तो अब आपको आधार के अलावा दूसरा क्या आईडी है वो आप यहाँ पे दे सकते हैं, जैसे कि driving licence, passport, PAN card, voter ID card या गवर्नमेंट एम्प्लॉय कोई है या स्कूल कॉलेज का आईडी है तो आप उसे आप दे सकते हैं, कोई भी आईडी प्रूफ आप इसमें से दे सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। और उसके बाद से उसकी जानकारी देना होगा, इशूइंग अथॉरिटी कौन है, कब वो इशू हुआ है डॉक्यूमेंट्स। उसके बाद से यहाँ पे आप देखेंगे तो उसका जो है डॉक्यूमेंट्स नंबर क्या है और इशू ऑफ प्लेस क्या है, ये सब आपको दे देना है। लेकिन आपके पास आधार कार्ड है तो मैं कहूँगा कि आप आधार से फॉर्म भरिए। यहाँ पे वेरीफाइंग यूजिंग आधार पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस प्रकार से आ जाएगा और आपको यहाँ पे आधार नंबर लिख के और अपना डाटा को यहाँ पे वेरीफाई कर लेना है। अब आता है यहाँ पे ईमेल एड्रेस, तो ईमेल एड्रेस लिखेंगे, मोबाइल नंबर लिखेंगे और यहाँ पे आपको जो है ना एक ऑप्शन मिलता है जनरेट ओटीपी, आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल पे ओटीपी जाएगा, ओटीपी को यहाँ पे लिख लेंगे। फिर मोबाइल नंबर लिख के जनरेट मोबाइल ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपको मोबाइल पर ओटीपी जाएगा छह डिजिट का, उसको यहाँ पे लिख लेना है।
इसके बाद यहाँ पे आपको एक पासवर्ड बनानी है। पासवर्ड देखेंगे तो यहाँ पे आपको बनाने का ऑप्शन मिलता है। तो पासवर्ड कैसे बनाना होता है, देखिए मान लीजिए फॉर एग्जांपल आपका नाम राजू है तो R A J U at the rate one two three ऐसे करके आप पासवर्ड बना लेंगे। तो यहाँ पे पासवर्ड आपको क्या करना है, लिख लेना है। फिर यहाँ पे आपको पासवर्ड को कंफर्म कर लेना है। फिर इस कैप्चा कोड को भरना है। कैप्चा कोड भरने के बाद से यहाँ देखेंगे साइड में आपको जो है ना प्रीव्यू एंड क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। आप इस पर क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपका जो है ना एक पेज प्रीव्यू आएगा। आप जानकारी को वेरीफाई करेंगे कि हाँ सारा जानकारी सही है। उसके बाद से आपको जो क्या करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स, आपका अकाउंट सक्सेसफुल यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। अकाउंट क्रिएट हो जाने के बाद से फ्रेंड्स अब आपको क्या करना है, लॉग इन करना है। तो मेरे पास ऑलरेडी एक अकाउंट है जो मैंने एएलपी का फॉर्म भरा था, उसी से मैं क्या करता हूँ यहाँ पे लॉग इन कर लेता हूँ। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया फ्रेंड्स, जो कैंडिडेट्स एएलपी का फॉर्म भर चुके हैं, जो पहले वैकेंसी निकाली गई थी, उनको दोबारा अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है। उसी तरह अपना mobile number, password, captcha code भर के क्या करेंगे, लॉगिन कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, आप देखेंगे इस प्रकार से जो है आपका डैशबोर्ड पे ये दो वैकेंसी आपको शो होगा। यहाँ पे देखेंगे दो प्रकार के अलग अलग पद हैं। एक आपका जो है technician grade one signal branch के लिए वैकेंसी है। इसकी वजह से आप देखेंगे इसकी वजह से आपका जो है टेक्नीशियन ग्रेड थर्ड थर्ड जो है वैकेंसी, जिसमें वेरियस कैटेगरी की अलग अलग ट्रेड वाइज वैकेंसी है। तो अगर आप दोनों के लिए एलिजिबल है तो बारी बारी से आपको अप्लाई करना होगा। आपको दो बार अकाउंट बनाने की आवश्यकता नहीं है, एक बार अकाउंट बना लिए आप लॉगिन करेंगे। मान लीजिए फॉर एग्जांपल पहले आप इसके लिए एलिजिबल है तो पहले आप इसके लिए अप्लाई कर लीजिए, यहाँ से आरआरबी चूज करिए और नेक्स्ट पे क्लिक करिए, यहाँ डिक्लेयर करना होगा। और अब जैसे आप इसके लिए अप्लाई कर देंगे उसके बाद आप अगर आप इसके लिए भी एलिजिबल हैं तो आप इसको भी यहाँ पे आरआरबी चूज करिए, यहाँ टिक करिए और इसके लिए भी अप्लाई कर दीजिए। तो बारी बारी से दो बार आपको फॉर्म भरना होगा, क्योंकि दोनों के लिए अलग अलग आप एलिजिबल है तो दोनों के लिए अलग अलग आपको फॉर्म भरना होगा। अब यहाँ पे देखेंगे तो अगर आप एएलपी का फॉर्म भरे होंगे पहले से तो आपको यहाँ पे एप्लीकेशन हिस्ट्री में जाके लॉगिन करेंगे ना तो आपको दिखा देगा यहाँ पे एप्लीकेशन हिस्ट्री में एएलपी वाला फॉर्म। तो ये इस तरह से आपका जो है आवेदन करना है। तो चलिए मैं एक पद के लिए यहाँ पे फॉर्म भर के आपको बताता हूँ। यहाँ पे मैं नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आएगा कि this data is fetch from your previous saved data, यानी जो आपने पहले फॉर्म भरा है उससे जो सेव्ड डाटा है वही जो है यहाँ पे फैच हो गया है, यानी आ गया है। आपको यहाँ पे क्या करना है, क्लोज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपको सभी जानकारी को अच्छे से चेक करते हुए आगे बढ़ना है। तो यहाँ देखेंगे आपका डाटा सारा जो है ऑटोमेटिक आ जाएगा। देख रहे हैं सब चीज यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। आपने जो है विजुअल मार्क्स वगैरह जो भी दिया है सब आ जाएगा, क्योंकि आपने ऑलरेडी पुराने अकाउंट्स को ही लॉग इन करके फॉर्म भर रहे हैं, तो इसीलिए यहाँ पे सारा जानकारी यहाँ पे आ गया है। कम्युनिटी में आप देखेंगे तो आपको जाति के बारे में यहाँ पे बताना, थोड़ा सा मैं नीचे आ जाता हूँ। ये देखिए यहाँ पे आपको जो है अपना जो है कास्ट के बारे में जानकारी देना है। कास्ट का सर्टिफिकेट नंबर, कब इशू हुआ है, इशूइंग अथॉरिटी कौन है, और क्या आप ट्रेवल पास लेना चाहते हैं इसमें बताएंगे। और अगर ट्रेवल पास चाहिए तो आपको यहाँ पे अपना जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी अटैच करना होगा, ठीक है ना। हम यहाँ पे यस कर देते हैं, ये देखिए आपको आ जाएगा। इस तरह से आपको जो है डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अटैच करना होगा ट्रेवल पास के लिए। अगर आप ओबीसी से आते हैं तो ओबीसी आप चूज करेंगे तो यहाँ पे अंडरस्टैंड पे क्लिक करना होगा और यहाँ बताना होगा कि आप ओबीसी नॉन क्रिमिनल से आते हैं तो यस करेंगे, आपको अंडरस्टैंड करना होगा। और यहाँ पे ओबीसी का जो सर्टिफिकेट नंबर होता है वो लिखेंगे, इसकी वजह से कब वो इशू हुआ वो लिखेंगे। इसके बाद यहाँ देखेंगे तो इशूइंग अथॉरिटी क्या है ये आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो ऐसे आपको जो है अपना बारे में बताना होगा। और यहाँ पे ध्यान रहे, यहाँ पे ओबीसी जो है सेंट्रल वाला लगाना है, एससी एसटी का सेंट्रल वाला नहीं बनता है। ये जो भी विभाग से बनवाए हैं वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं अपना जाति प्रमाण पत्र। जनरल का भी यहाँ पे जाति नहीं मांगेगा, ओबीसी का मांगेगा और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स अगर कोई है तो उनका मांगेगा। तो इन दोनों को जो है सेंट्रल लेवल वाला जो होता है ना जाति, वो आपको यहाँ पे बनवा के लगाना होता है। और ध्यान रहे लास्ट डेट से पहले आपको जो है ये जाति आपका प्रमाण पत्र आपके हैंड में होना चाहिए, वही वाला जाति आप यहाँ पे देंगे। तो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस सेंट्रल लेवल वाला, एससी एसटी जो इस लेवल पे आप बनवाए हैं वो लग जाएगा, अनरिजर्व का जाति यहाँ पे लगता ही नहीं है। समझ गए? तो ऐसे आपको क्या करना है, भर देना है। अब यहाँ पे आपको जो है ना आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो यहाँ पे शो होता है, जो भी आपका एड्रेस यहाँ शो होता है। अगर आपका दोनों सेम है परमानेंट और प्रेजेंट तो इसको टिक करेंगे, सेम सेम कॉपी हो जाएगा। अलग है तो अलग अलग भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैंने ये एग्जाम्पल के तौर पे जो एड्रेस लिखा हुआ है, किसी का ये जो है परमानेंट एड्रेस है नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ जो है डेमो पर्पज से मैं वीडियो बना के आप लोग को बता रहा हूँ कि कैसे आपको फॉर्म को भरना है। ये किसी का परमानेंट एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए यहाँ पे करते हैं नेक्स्ट, सेवन एस करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देखेंगे आपसे पूछ रहा है कि क्या आप एक्स सर्विस मैन अगर हैं तो यस करेंगे, वरना यहाँ पे आपको नो कर देना है। अब ये पूछ रहा है अगर विकलांग है तो यस करेंगे, वरना इसको भी आप नो कर देंगे। अगर आप जो है ईबीसी कैंडिडेट्स हैं तो आप ईबीसी कैंडिडेट्स हैं तो यस करेंगे, और यस करते ही इस प्रकार से इंस्ट्रक्शन खुलेगा, आप पढ़ सकते हैं कि ईबीसी किसको रखा गया है। तो ईबीसी उनको रखा गया है जो पचास हजार से कम इनकम है, उनकी फैमिली इनकम या वो बीपीएल होल्डर कार्ड से, तो ईबीसी के अंतर्गत आ जाएंगे। तो उनको यहाँ पे जो है ईबीसी की जानकारी यहाँ पे देना होगा। देखिए इस प्रकार से आ गया कि आप अपना ईबीसी का जो है सर्टिफिकेट यहाँ देखिए कॉन्सेशनल फी अवेल करना चाहते हैं तो यस करेंगे, तो सर्टिफिकेट इशूइंग अथॉरिटी ये सब आपसे मांगेगा। दिख रहा ना, यस करते ही ये सब जानकारी करते ही। अगर आप नहीं आते ईबीसी से आप यहाँ पे नो कर दीजिए, डिसेबल हो जाएगा। अगर आप जो है डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स हैं, सर्विंग Railway अप्लीकेंट है, ऑलरेडी पहले से आप Railway में काम कर रहे हैं तो यस करेंगे, और वर्किंग प्लेस वगैरह सब आप बताएंगे, नहीं आते तो नो कर देंगे। इसके वजह से करेंट इंप्लॉयमेंट डिटेल्स, आप कहीं काम कर रहे हैं करेंटली तो आप यहाँ यस करेंगे, नहीं तो not applicable. यहाँ पे पूछ रहा है कि अगर आप अप्रेंटिसशिप कोर्स कंप्लीट किए हुए हैं तो आप यहाँ पे जो है इसे यस कर सकते हैं, नहीं तो नो कर दीजिएगा। यहाँ पे आपको अपना जो है बैंक के बारे में जानकारी देना है, तो बैंक अकाउंट का होल्डर नेम और यहाँ पे अकाउंट नंबर और या आईएफएससी कोड लिख के आपको कंफर्म करेंगे तो आपका जो है बैंक का नाम और ये सब डिटेल्स आ जाएगा। तो ये डिटेल्स आप अच्छे से भर लीजिएगा क्योंकि फी रिफंड होता है तो इसी अकाउंट में फी रिफंड होगा जब भी आप पहला एग्जाम दे देंगे तो। अब यहाँ पे आपको सेव करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स। अगले स्टेप में आपका आ जाता है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जानकारी ऐड करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी दसवीं की जानकारी ऐड करके आगे जो है कंटिन्यू किया हुआ था। अब हमको यहाँ पे जो है दूसरा क्वालिफिकेशन ऐड करना होगा। हम यहाँ पे जो है अपना क्वालिफिकेशन को चूज करेंगे कि हमने जो है टेन प्लस टू किया हुआ है, ग्रेजुएशन किया हुआ है, या डिप्लोमा किया हुआ है, या आईटीआई किया हुआ है, या अप्रेंटिसशिप किया हुआ है। तो आपका जो भी क्वालिफिकेशन उसको आप चूज करेंगे, उसकी वजह से ट्रेड बताएंगे, तो जो भी आपका ट्रेड यहाँ आएगा। फिर किस राज्य से आपने किया हुआ है, फिर किस डिस्ट्रिक्ट से किया हुआ है आईटीआई, फिर आपका सर्टिफिकेट किसके द्वारा इशू है, एनसीवीटी, एससीवीटी, उसकी वजह से सर्टिफिकेट टाइप आपका क्या है, ये आपको वहाँ पे चूज कर लेना है। यहाँ पे ऑप्शन आएगा नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट है या स्टेट ट्रेड सर्टिफिकेट है। तो इस तरह से आपको क्या करना है बता देना है। इसके बाद से आप क्या करेंगे, यहाँ पे आपको जो है पासिंग ईयर बताना है, फिर नेम ऑफ इंस्टीट्यूट, और उसके बाद से इसको ऐड करेंगे तो ये भी डाटा क्या होगा यहाँ पे जो है ऐड हो जाएगा, जिस तरह से आपका दसवीं का ऐड हुआ है। अगर मान लीजिए आप गलत ऐड कर दिए तो यहाँ एडिट का बटन है, आप एडिट इनेबल करके एडिट कर सकते हैं। फिर उसके बाद से अगर आप मान लीजिए बारहवीं पास है तो बारहवीं को चूज करेंगे, बारहवीं की जानकारी आपको यहाँ पे बताना है, फिजिक्स एंड मैथ्स से पास है बारहवीं तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल होंगे, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन में आप आवेदन दे सकते हैं डिपार्टमेंट जो है। और यहाँ पे आपको जो है डिस्ट्रिक्ट बताना है, बोर्ड का नाम बताना है, कौन से बोर्ड से पास आउट है, पासिंग ईयर क्या है, यहाँ से आपको चूज कर लेना है और फिर इसको भी ऐड कर देना है। तो जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो सारा क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। अब यही क्वालिफिकेशन आगे चल के निर्भर बताएगा आपको कि आप कौन कौन से पद के लिए एलिजिबल हैं। तो क्वालिफिकेशन में ना आप सभी जानकारी को अच्छे से ऐड करिए, ठीक है ना। ये नहीं कि आप सिर्फ दसवीं पास है तो दसवीं ही ऐड करके आगे बढ़ गए, नहीं। अगर आपने जो है आईटीआई कर रखा है तो आईटीआई भी ऐड करिए, बारहवीं कर रखा है तो बारहवीं भी ऐड करिए। अगर कोई बंदा ग्रेजुएशन के साथ साथ आईटीआई किया हो तो आईटीआई ग्रेजुएशन सब ऐड करिए। तो ऐसे आपको क्या करना है, सभी जानकारी को ऐड करके आगे बढ़ जाना है। तो हम एक चलिए यहाँ करते हैं, ऐड करके नेक्स्ट कर लेते हैं। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे देखिए एक मैसेज आ रहा है मेरे पास, एग्जिस्टिंग फोटो एंड सिग्नेचर, मतलब क्या कि पुराना वाला जो आपने फॉर्म भरा था उससे जो है क्या किया हुआ है, इन्होंने जो फोटो को और सिग्नेचर को उठा लिया हुआ है, देख रहे हैं ना। तो ऑलरेडी यहाँ पे आपको ये इंडिकेट कर रहा है, आपको क्लोज करना है। अगर आप ये फोटो यहाँ पे शो होता है तो आप फोटो को यहाँ पे क्या करेंगे, देख लेंगे। अगर नहीं शो हो रहा है तो आप दोबारा यहाँ पे ब्राउज करके नया फोटो अगर सिग्नेचर लगाना चाहते हो तो नया फोटो सिग्नेचर यहाँ पे लगा सकते हैं। मेरे केस में शो हो रहा है तो हम यहाँ पे ऐसे ही एडिट रहने देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ देखिए सेव करके नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्या करेंगे, क्लिक कर देंगे। अब हमें जो है ये आगे लेकर जा रहा है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने के बाद से फ्रेंड्स अगले स्टेप में देखेंगे तो यहाँ पे आपको प्रीफ्रेंस यहाँ पे आ जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे ना दसवीं के बाद से जो है ट्वेल्थ जो है फिजिक्स मैथ से कर रखा है, तो मैंने यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन में टेंथ और ट्वेल्थ डाला हुआ है। तो मेरे केस में देखेंगे तो सिर्फ जो है यही एक ऑप्शन आ रहा है एस एन टी वाला, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन वाला। तो देखिए जो आप क्वालिफिकेशन में जानकारी फुलफिल करेंगे ना उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बहुत सारे पद आपको दिखाई देंगे, समझ रहे हैं ना। किसी का हो सकता है कि एक दिखाई दे, किसी का दो दिखाई दे, किसी का तीन दिखाई दे, किसी का चार दिखाई दे, किसी का पांच दिखाई दे। तो अब आपको क्या करना है ना, यहाँ पे जो है ना उसको पोस्ट प्रीफरेंस को इधर कर लेना है। तो आप प्लस पे क्लिक करेंगे, देखिए इधर आ जाएगा। और कोई पद होगा यहाँ पे तो आप उसको यहाँ पे टिक कर सकते हैं। आप पहला किसको देना चाहते हैं प्रीफरेंस, दूसरा किसको, तीसरा किसको, आप सीक्वेंस में यहाँ पे जो है पोस्ट प्रीफरेंस को आप यहाँ पे दे देंगे। और मैं आपको एक बार और बता दूं फ्रेंड्स, फॉर्म भरने से पहले आप आरआरबी को एक बार जरूर चेक करें। जिस भी आरआरबी के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं वो आप एक बार जरूर चेक करिए। अगर आप अब भी चाह रहे हैं यहाँ चेंज करना आरआरबी को तो आप यहाँ से अभी भी चेंज कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके पास ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर आपने गलत आरआरबी चूज करते हुए आगे फॉर्म भर दिया तो आप यहाँ अभी भी चेंज कर सकते हैं। तो ये विशेष ध्यान देना है, फॉर्म भरने से पहले आरआरबी को एक बार जरूर कंफर्म कर लेना है नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग कि हाँ मैं इसी आरआरबी के लिए फॉर्म भर रहा हूँ कि नहीं भर रहा हूँ। और उसके बाद से आपको नीचे आना है, इसको टिक करना है, फिर इसको भी टिक करना है, फिर आपको ना प्लेस यहाँ लिखना है, यानी गांव का नाम लिख सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको जो है ना प्रीव्यू एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना है। प्रीव्यू करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से आपका सारा जानकारी शो होगा कि जो भी आपने यहाँ पे जानकारी दिया सब चीज सही है। अगर इसमें कुछ भी गलती है तो आप इसे जो है यहाँ एडिट का ऑप्शन मिलता है, आप एडिट करेंगे। नहीं गलती है तो आप यहाँ डिक्लेयर करेंगे और यहाँ पे आपको एक सबमिट बटन मिलेगा, आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। सबमिट करते बोल रहा है कि आप बाद में जो है चेंज नहीं कर पाएंगे, आफ्टर सबमिट आपको सबमिट कर देना है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो इस प्रकार से आपका फॉर्म जो है सबमिट होना स्टार्ट हो जाएगा। आपका फॉर्म जो यहाँ पे फाइनल सबमिट हो रहा है। थोड़ा देर हम वेट कर लेते हैं। सबमिट करने के बाद से फ्रेंड्स आपको यहाँ पे जो फी है वो शो होता है। आपको जो है देख लेना है कि हाँ मेरा एप्लीकेशन फी कितना लग रहा है। उसके बाद से आपको जो है पे नाउ का बटन मिलेगा, आपको पे नाउ पे क्लिक कर देना है। अब अगले स्टेप में फ्रेंड्स आपको जो है मल्टीपल पेमेंट गेटवे मिल जाता है। आपके पास जो है कार्ड की जानकारी भरने के लिए ऑप्शन खुल के आ जाता है। इसके अलावा आप देखेंगे तो नेट Banking का ऑप्शन मिल जाता है और भी बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। आप इसमें से कोई भी माध्यम को चुनाव करते हुए पेमेंट को जमा करेंगे। पेमेंट जमा करने के बाद से फ्रेंड्स आपको जो क्या करना है, फाइनल प्रिंट आउट निकाल के अपने पास हार्ड कॉपी सुरक्षित रख लेना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बात किया कि RRB Technician vacancy के लिए कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है और मैंने आपको जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है। आप सारी जानकारी को एक बार जो है इस वेबसाइट पे विजिट करके पढ़ लीजिएगा और यहीं पे आपको टेलीग्राम ज्वाइन करने का ऑप्शन मिलेगा, आप टेलीग्राम यहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो मैंने आपको ब्राउजर बताया वो ब्राउजर आप क्या करेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी फॉर्म भरने में, आप इजीली जो उस ब्राउजर से फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। आशा करता हूं फ्रेंड्स आपको मैंने सारी जानकारी देने की कोशिश किया हुआ है। आपके मन में इसके अलावा कोई भी डाउट्स है, कमेंट है, कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। फ्रेंड्स मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।